हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम साधारण ब्याज निकालना सीखेंगे, किस प्रकार से साधारण ब्याज ज्ञात किया जाता है। फ्रेंड्स, हम यहाँ पे प्रश्न के माध्यम से समझेंगे कि साधारण ब्याज कैसे ज्ञात करेंगे। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके सामने प्रश्न है कि बासठ हज़ार पाँच सौ रुपया पर सोलह प्रतिशत वार्षिक दर से तेरह सप्ताह का साधारण ब्याज ज्ञात कीजिए। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको क्या करना है कि यहाँ पे जो दर दिया है वार्षिक दिया है, आपको जो ज्ञात करना है आपका जो समय दिया है तेरह सप्ताह दिया है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको साधारण ब्याज ज्ञात करना है तो यहाँ पे लिखेंगे ब्याज। ब्याज लिखने के बाद क्या करेंगे फ्रेंड्स, आप जो मूलधन दिया है तो मूलधन में क्या करेंगे, इसे लिखेंगे मूलधन गुणे दर जो दिया है दर लिखेंगे, प्रतिशत का चिन्ह हटाने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे सौ कर लेंगे। समय आपका कितना दिया है, तेरह सप्ताह दिया है तो यहाँ तेरह लिखेंगे। अब सप्ताह को वर्ष में बदलने के लिए फ्रेंड्स आप याद रखिएगा बावन का भाग देंगे, यानी कि आपको यहाँ पे याद क्या रखना है कि एक वर्ष में कितना सप्ताह होता है फ्रेंड्स, बावन सप्ताह होता है। ये आपको याद रखना पड़ेगा कि एक वर्ष में कितना सप्ताह होता है, बावन सप्ताह, तो इसलिए हम तेरह में बावन का भाग देंगे। अब इसी को हल कीजिए, देखिए तेरह के हम तेरह, तेरह चौक को बावन, देखिए एक जीरो से एक जीरो काटेंगे, एक जीरो से एक जीरो काटेंगे। अभी चार से देखिए सोलह कटा, देखिए चार के हम चार, चार चौक को सोलह। अब देखिए फ्रेंड्स आपका कितना बच रहा है, यहाँ छः सौ पच्चीस है, यहाँ चार है, तो आप यहाँ पे पहले एक बार लिख लीजिए छः सौ पच्चीस गुणे चार। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, इसका गुणा कीजिए, देखिए चार पाँच बीस हासिल दो, चार दूना के आठ दो दस, हासिल एक, चार छः का चौबीस एक पच्चीस, यानी कि आपका जो पच्चीस सौ रुपया अर्थात दो हज़ार पाँच सौ रुपया जो आ रहा है, यही आपका क्या होगा, साधारण ब्याज हो जाएगा। और कितने दिनों में होगा फ्रेंड्स, तो तेरह सप्ताह में आपका जो ब्याज आएगा पच्चीस सौ रुपया आएगा। तो इस प्रकार से आप सप्ताह में जब समय दिया होता है तो आप आसानी पूर्वक से आप साधारण ब्याज निकाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।